गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स कैसे हैं आप लोग आप लोग अपने घर पे सब एकनम सेफ होंगे और आप लोग घर पे रखे अच्छी तरह से पढ़िए जो भी पेडिया जा रहा है या वीडियो भीजा जा रहा है उसको अच्छी तरह से समझी और घर पे पढ़ाई क कीजिए स्टैंडर्शिक्स का चैप्टर वन जो है साइन सब्जिक्ट का वो है सोर्सेज ओफ फूड तो इसमें जो है इसका पीडियाप में आप लोग को सेंड कर चुकी हों और आप जो वीडियो जो है इसे भी आप लोग इसको समझी अच्छी तरह से सोर्सेज ओफ फूड में हम लोग सबसे पहले यह जानेंगे कि फूड जो है वो क्या है वट इस फूड ओके a substance which is eaten daily to provide energy to our body is called food ऐसी चीज जो हम daily खाते हैं और जिसे हमें energy मिलती है तो उसे हम कहते हैं फूड energy मिलती है और ये जो भी हम work करते हैं उसके लिए हम energy चाहिए। और यह energy हमें कहां से मिलता है? फूड से मिलता है। इसलिए फूड जो है वो, it is very necessary to us. इस शप्टर में हम लोग पढ़ेंगे कि, फूड जो है उसे हमें क्या-क्या फायदा है? we learn about the following step the topics are at first the need for food food की क्या जरूरत है then importance of food food जो है उसका क्या माहतु है what is the importance of food then variety of food food कितने तरह का होता है how many types of food are there then ingredients what is called ingredients ingredients किसे कहते है इसके बाद है sources of food food हमें किन-किन चीजों से मिलता है then types of organism on the basis of their food habit organism जो है वो food habit के अदार पे कितने तरह के होते है तो इन सब जो है topics पे यह हम लोग discussion करेंगे सबसे पहले need for food all living things plants, animals, human beings need energy to live and grow जितने भी living things है या plants है या अनिमल्स है सब जितनी भी जो है इन लोगों ग्रोव करने के लिए इंके ग्रोथ के लिए क्या चीज़रूरी है energy चाहिए energy कहां से मिलता है यह हमें food से मिलता है हमें जिन्दा रहने के लिए ग्रोव करने के लिए हमें energy चाहिए यह सब चीज़ें हमें food से मिलती है food जो है वो act as a fuel fuel का का काम करता है जैसे कि कोई वैकल्स को चलाने के लिए उसमें diesel या petrol डाला जाता है उसी तरह से हमारे body को work करने के लिए क्या चाहिए food चाहिए food हमारे लिए एक fuel का इधन का काम करता है all living organism and help them to do various activity जो भी हम activity करते हैं सुबह से लेके शाम तक तो यह जो इतनी activity हर चीज एक्टिविटी करने के लिए क्या चाहिए हमें energy चाहिए energy कहा से मिलता है food से मिलता है so all living organism need food so all living organism need food इसलिए जितनी living organism है सब को food की आवशकता है food की जरूरत है the next topic is the importance of food food का क्या importance है food हमें बहुत तरह से help करता है it helps us in many ways जैसे कि food जो है इससे हमें energy मिलती है यह हमें क्यों जरूरी है for proper growth and development for repair and maintenance of our body and to fight against disease and to regulate all the body functions to get energy हम जो हैं बहुत सारे काम करते हैं सुबह से लेके शाम तक from morning to evening we do so many works we are going to school तुम लोई श्कूल आते हो उसके लिए क्या चाहिए we need energy we are going to play just as football we need energy सब चीज के लिए हमें क्या चाहिए energy चाहिए so to do various day to day activities we need food दिन भर के काम करने के लिए हमें food चाहिए तो food हमें क्या देता है energy देता है तो first is to get energy food act as a fuel for all living organism गितने भी living organism है सब किसे के लिए food क्या काम करता है as a fuel इदन के रूप में काम करता है energy देता है second है for growth and development यानि growth and development के लिए food हमें बहुत ही ज़रूरी है growth ग्रोथ मीन जैसे के एक चोटा बच्चा जो है born child वो धीरे धीरे बड़ा होता है फिर adult बनता है तो उसके लिए उसे food की जरूरत है उसके बॉडी का development होता है उसके लिए उसको food की जरूरत है you born as a child and for the growth and development of a child into an adult you need food यानि छोटे बच्चे से चाइल से growth होते होते हो जब एक adult बनता है उसके लिए क्या चाहिए food चाहिए you need different types of food such as protein, fat, carbohydrate, vitamins, minerals etc for the proper growth and development growth and development के लिए हमें different types के food की जरूरत होती है तो हमें इसलिए food क्यों चाहिए for growth and development next step to fight disease यानि बीमारी से लड़नी की ताकत जो हमें कौन देता है food देता है food से हमें हमारी immunity पाउर जो है वो increase होती है बीमारी से लड़नी की ताकत हमारे अंदर आती है बहुत सारे germs है, bacteria है, viruses है जो हमारे body में किसी ने किसी कारण से इन कर जाते है and they causes diseases in our body so we eat some protective food इसलिए हमें कुछ protective food खाना चाहिए such as vitamins and minerals यह protective food है vitamins and minerals these are protective food vitamins जो हमें fruits and vegetables से मिलता है minerals यह सब दोनों चीज़े जो हमें fruits and vegetables खाने से मिलती है इसलिए हमें fruits and vegetables जरूर खाना चाहिए green leafy vegetables and fruit also it protect our body against various diseases fruits and vegetables it protect our body against various diseases fruits and vegetables हमारे body में immunity power बढ़ाते हैं जिससे हमें बिमारी से लड़ने की तागत हमारे अंदर आती है this type of food increase our immunity power the next topic is to regulate all the body functions हमारे body में बहुत सारे functions होते हैं बहुत सारे life processes हैं जिसके लिए हमें food की जरूरत होती हैं we also need food to regulate all the functions of our body जिसके respiration, expression, reproduction, movement, etc. यह सभी जो functions है यह सभी life processes हैं और इन सभी चीजों के लिए हमें we need food to regulate all the body functions यह जो है we know about the functions of food why do we need food we need food to get energy for growth and development to fight disease to regulate all the body functions तो इसलिए हमें food की जरूरत होती हैं अब इसके बाद हम लोग देखेंगे the next topic that we read about the variety of food how many types of food are there that we eat that there are different type of food a variety of food are there different people eat different type of food according to their lifestyle according to their habit according to their availability of food so there are different type of food that we eat different people eat different types of food according to their habits, taste, lifestyle and availability on the basis of this the people are classified as vegetarian and non-vegetarian vegetarian people किसको कहते हैं people who eat only plants and plant products they are called vegetarian and the people who eat plant product as well as the flesh of other animals they are called non-vegetarian the people who eat only plant product and the parts of plant are called vegetarian non-vegetarian people who eat plants product as well as animal products such as meat, fish, egg etc. they are called non-vegetarian okay अब इसके बार नेक्स्ट टॉपिक हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे okay have a good day could you give us some有人 25 15 16 16 sch